नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रत्नेश, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel veterinary homeopathy पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पशु को हीट में लाने की विशेष रूप से उपयोगी एक खास दवा, एक खास होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही खास, बहुत ही नॉलेजफुल है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और मेरे साथ चैनल पर बने रहें। पर वीडियो शुरू करने से पहले एक निवेदन, चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबा लें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पशुओं को हीट में लाने की एक विशेष दवा, एक खास होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। दोस्तों, पशुओं के हीट में न आने का रोग विशेष या पैथोलॉजिकल कारण के साथ ही साथ कुछ फिजियोलॉजिकल शारीरिक कारण भी होते हैं। इन्हीं में से एक कारण है ओवरी या अंडाशय का अपने नॉर्मल साइज, सामान्य आकार से छोटा होना। दोस्तों, जब रेक्टल परीक्षण में लगे कि ओवरी नॉर्मल साइज, सामान्य आकार प्रकार से छोटी या सिकुड़ी हुई है, जिससे नॉर्मल ओव्यूलेशन नहीं हो पाता है, तो होम्योपैथिक मेडिसिन आयोडम बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों, इस प्रकार की खास प्रॉब्लम जब ओवरी या अंडाशय के छोटे या सिकुड़े होने के कारण पशु हीट में नहीं आता है, तो यह दवा इन स्थितियों की स्पेसिफिक मेडिसिन है। दोस्तों, इस दवा का प्रयोग 200 पोटेंसी में आयोडम 200 दिन में एक बार 10 दिनों तक देने से जो पशु इस तरह के प्रॉब्लम की वजह से हीट में नहीं आते, उनमें हीट में आने की संभावना काफी हद तक बढ़ जाती है। जरूरत पड़ने पर इस दवा की 1 m potency Iodum 1 m का इस्तेमाल भी स्थिति और आवश्यकता अनुसार किया जाता है। दोस्तों, ये दवा 30 ml के पैक में लगभग 100 रुपए की कीमत में homeopathic medical store, online platform, online stores पर आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों, ये था पशुओं को हीट में लाने में विशेष रूप से उपयोगी बेहद खास होम्योपैथिक मेडिसिन आयोडम से होने वाले लाभ। दोस्तों, आशा है वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें जरूर बताएं। अपने सुझाव, किसी शिकायत या समस्या को कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर पहुंचाएं। वीडियो को लाइक करें, अपने घर परिवार, अपने हित मित्र, अपने फ्रेंड सर्किल में वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। दोस्तों, आप हमसे सोशल मीडिया के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों, होम्योपैथिक इलाज और इससे जुड़ी समस्त जानकारियों के लिए आप हमारे दूसरे चैनल डॉक्टर रत्नेश कुमार सिंह पर जरूर विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर हमारा सपोर्ट करें। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं किसी नई जानकारी, नए टॉपिक, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।